नमस्कार, मैं हूँ पल्लवी सिंह, आप देख रहे हैं उत्तराखंड समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट में से एक केदारनाथ धाम में अब 24 घंटे बिजली मिलेगी। उत्तराखंड पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड ने यह दावा किया है कि पहाड़ों से होते हुए केदारनाथ धाम में बिजली पहुँचा दी गई है। ऐसे में यूपीसीएल के प्रबंध निदेशक अनिल कुमार ने बताया है कि विभाग की ओर से बिजली के निर्बाध आपूर्ति के लिए सोनप्रयाग में विद्युत सब स्टेशन की भी स्थापना कर दी गई। दरअसल केदारनाथ धाम में अक्सर बिजली की समस्या रहती थी। चूँकि ये प्रधानमंत्री का ड्रीम प्रोजेक्ट है, इसी को देखते हुए अब पिछले दिनों मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और ऊर्जा मंत्री हरक सिंह रावत ने ऊर्जा विभाग के साथ बैठकर केदारनाथ धाम में सुचारू रूप से विद्युत आपूर्ति के निर्देश जारी कर दिए थे, जिसके बाद से यूपीसीएल ने एक महीने में इसे पूरा कर दिखाया है। आपको बता दें कि केदारनाथ धाम पुनर्निर्माण का काम लगभग 80 फीसदी पूरा हो चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कई बार ड्रोन कैमरे से यहां के निर्माण कार्य की समीक्षा भी करते रहे और पिछले महीने ही पीएम मोदी केदारनाथ धाम पहुँचे थे। उस दौरान उन्होंने कहा था कि बरसों पहले जो नुकसान हुआ था वो अकल्पनीय था। जो लोग यहाँ आते थे वो सोचते थे कि क्या है हमारे केदारनाथ धाम फिर से उठ खड़ा होगा, लेकिन मेरे भीतर की आवाज कह रही थी कि ये पहले से अधिक आन बान शान के साथ खड़ा होगा। ये विकास कार्य ईश्वर की कृपा से हुआ है और इसे आदि भूमि पर शाश्वत के साथ आधुनिकता के साथ ये मेल है। विकास के ये काम भगवान शंकर की सहज कृपा से ही हो रहे हैं और ये उसी का परिणाम है। बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहाँ सैनिक कल्याण मंत्री गणेश जोशी ने रविवार को गुनियाल गाँव स्थित एक सैन्य धाम पहुंचकर केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के आगमन के कार्यक्रम की तैयारियों का जायजा लिया। मंत्री ने कहा है कि सैन्य धाम के लिए शहीदों के आँगन की मिट्टी लाई गई। 15 दिसंबर को केंद्रीय रक्षा मंत्री कलश में लाई गई मिट्टी के पूजन के साथ ही शहीदों के परिजनों के सम्मान कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। सैनिक कल्याण मंत्री गणेश जोशी ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की परिकल्पना और राज्यवासियों की भावनाओं के अनुरूप राज्य में सैन्य धाम के निर्माण को राज्य सरकार के ड्रीम प्रोजेक्ट के तौर पर देखा जा रहा है। प्रथम विश्व युद्ध से लेकर अब तक राज्य के जितने भी शहीद हैं, उन शहीदों के आँगन की पवित्र मिट्टी को एकत्र करके सैन्य धाम लाने के लिए सैनिक कल्याण विभाग पिछले एक महीने से शहीद सम्मान यात्रा निकाल रहा है। यात्रा के जरिए कलश में लाई गई मिट्टी के पूजन के साथ ही शहीदों के परिजनों को सम्मानित किया जाएगा। मंत्री ने यह भी कहा कि केंद्रीय रक्षा मंत्री के कार्यक्रम में कोई कमी ना रहे, इसके लिए वो खुद तैयारियों का जायजा ले रहे हैं। दरअसल 15 दिसंबर को होने वाले समारोह में केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी मौजूद रहेंगे। सैन्यधाम के निरीक्षण के दौरान वरिष्ठ बीजेपी नेता ज्योति गौराला और जिला पंचायत उपाध्यक्ष दीपक पुंडीर, जिला पंचायत सदस्य वीर सिंह, पार्षद सुंदर कोठाल और सिकंदर सिंह भी उपस्थित रहे।
तो वहीं उत्तराखंड क्रांति दल के केंद्रीय महामंत्री सुनील ध्यानी ने कहा है कि सिविल सोसाइटी की ओर से प्रदेश में सख्त भू कानून की मांग को लेकर 10 दिसंबर से 1000 किलोमीटर की यात्रा शुरू की जानी थी, लेकिन सीडीएस जनरल बिपिन रावत के निधन की वजह से इस यात्रा को स्थगित कर दिया गया था। उपरांत समर्थित यात्रा आज मंगलवार से अब शुरू होगी और कार्यकर्ता गांधी पार्क में एकत्र होकर मुख्यमंत्री आवास कूच कर जन जागरण यात्रा शुरू करेंगे। बेरोजगार प्रशिक्षित डिप्लोमा फार्मासिस्ट महासंघ के बैनर तले बेरोजगार फार्मासिस्ट नियुक्त समिति समेत विभिन्न मांगों को लेकर आज मुख्यमंत्री आवास कूच करेंगे। आवास कूच करने को लेकर कांग्रेस ने भी समर्थन दिया है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल और अन्य कार्यकर्ता भी कूच में शामिल होंगे। महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष महादेव गौड़ा ने भी कहा है कि नियुक्ति समेत विभिन्न मांगों को लेकर बेरोजगार फार्मासिस्ट 19 अगस्त से आंदोलनरत हैं। सरकार द्वारा उनकी मांगों के संबंध में अभी तक कोई निर्णय नहीं लिया गया, जिससे इक्कीस हजार बेरोजगार फार्मासिस्ट में आक्रोश है। उन्होंने ये भी कहा कि प्रदेश के सभी बेरोजगार फार्मासिस्ट अब मुख्यमंत्री आवास कूच में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने की अपील की गई। उन्होंने कहा है कि पिछले 116 दिनों से अपने स्वर्ग को बचाने के लिए महासंघ मांग कर रहे हैं और बावजूद सरकार उनकी मांगों की अपेक्षा कर रही है। सरकार अगर अब भी सकारात्मक फैसला नहीं लेती है तो बेरोजगार फार्मासिस्ट का भविष्य अंधकारमय हो जाएगा। निजी क्षेत्र भी फार्मासिस्ट शोषण को लेकर उनका शिकार होता रहेगा। उन्होंने सभी बेरोजगार फार्मासिस्ट से अपने मेडिकल स्टोर बंद रखकर सीएम आवास कूच में पहुंचने की अपील की। प्रदेश महामंत्री जयप्रकाश गौरौला ने निजी क्षेत्र जैसे कंपनी, शिक्षण संस्थान, अस्पताल और नर्सिंग होम में कार्यरत सभी फार्मासिस्ट से कूच को सफल बनाने में अपना पूर्ण योगदान करने की भी अपील की। तो वहीं पहले देहरादून विधानसभा सीट से चार बार और फिर देहरादून कैंट विधानसभा सीट से लगातार चार बार विधायक रहे पूर्व विधानसभा अध्यक्ष और पूर्व मंत्री हरबंस कपूर के निधन के साथ ही कैंट सीट पर अब विरासत संभालने की चर्चाएँ शुरू हो गई हैं। दरअसल भाजपा के लिए सबसे सुरक्षित सीट माने जाने वाली कैंट विधानसभा में इस बात की ज्यादा संभावना है कि परिवार के ही किसी सदस्य पर भरोसा किया जाए। हालाँकि भाजपा वक्त आने पर अपने पत्ते खोलेगी, लेकिन कैंट विधानसभा सीट पर जीत बत्तीस साल से कांग्रेस के लिए एक सपना रही है। कांग्रेस ने तमाम बड़े नेता मैदान में उतारे, लेकिन कोई भी हरबंस कपूर को हरा नहीं पाया। उन्नीस सौ नवासी में कांग्रेस के हीरा सिंह बिष्ट, उन्नीस सौ इक्यानवे में विनोद, उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छियानवे में दिनेश अग्रवाल, 2002 में संजय शर्मा, 2007 में लालचंद शर्मा, 2012 में देवेंद्र सिंह सेठी और 2017 में सूर्यकांत धस्माना ने उनको हराकर रिकॉर्ड कायम करने वाले हरबंस कपूर की कुर्सी अब खाली हो चुकी है। और चूँकि कैंट विधानसभा सीट में भाजपा के करीब 10 दावेदार हैं, इसीलिए अंदर खाने पार्टी आगामी चुनाव में भी हरबंस कपूर को ही टिकट देने की तैयारी में थी। अचानक उनके निधन से अब भाजपा को बड़ा झटका लगा है। अब सवाल ये हवाओं में है कि तैर रहे हैं कि भाजपा टिकट किसे देगी। हरबंस कपूर के परिवार के नजरिए से देखें तो उनकी पत्नी सविता कपूर मजबूत दावेदार कही जा सकती हैं। राजनीतिक जानकारों के मुताबिक पत्नी की दावेदारी की दो प्रमुख वजह बताई गई। एक वजह ये कि वो पति के साथ ही लगातार सामाजिक संगठनों और कार्यक्रमों का हिस्सा बनी रही। दूसरी वजह ये कि संघ में भी उनकी अच्छी पकड़ है। परिवार में दूसरा विकल्प उनका बेटा अमित कपूर है। परिवार के दोनों ही सदस्यों के लिए सकारात्मक बिंदु ये भी है कि विधायक कपूर के निधन से सिमपंथी वोट भी मिलेगा और अब ये आने वाले समय ही बताएगा कि पार्टी कपूर परिवार की ही विरासत सौंपेगी या फिर अन्य किसी को मैदान में उतारेगी। स्वास्थ्य बिगड़ने पर अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी एम्स के इमरजेंसी में लाए गए पूर्व कैबिनेट मंत्री मोहन सिंह रावत गांववासी को इलाज नहीं मिल पाया। कर्मचारियों के रवैये और अव्यवस्थाओं के चलते उनको शनिवार रात को 10 बजे अस्पताल छोड़ना पड़ा। गांववासी अब अर्थव्यवस्था और अव्यवस्था और कर्मचारियों के रवैये की शिकायत केंद्र और राज्य सरकार से करेंगे। आपको बता दें कि शनिवार की सुबह ही पूर्व कैबिनेट मोहन सिंह रावत यानी गांववासी की स्वास्थ्य को जो है अचानक खराब हो गया और आनन फानन में उनकी पत्नी मुन्नी रावत और परिजनों ने उनको सुबह 9 बजे एम्स के इमरजेंसी वार्ड में भर्ती कराया। रविवार को इंदिरा नगर स्थित कार्यकर्ता आवास में पूर्व कैबिनेट मंत्री ने पत्रकारों के सामने एम्स में अव्यवस्थाओं और लचर प्रबंधन को लेकर अपने अनुभव बयां किए। उन्होंने ये भी बताया कि इमरजेंसी वार्ड में चिकित्सकों ने उनकी कई जांचें की। इसके बाद उनको सीटी स्कैन कराने के लिए कहा गया, लेकिन जब वो सीटी स्कैन केंद्र में पहुँचे तो उनको बताया गया कि जाँच रिपोर्ट तीन दिन में मिलेगी। मोहन सिंह रावत ने बताया कि उन्होंने इस पर आपत्ति जताते हुए कहा कि इमरजेंसी में तो मरीज को तत्काल रिपोर्ट मिलनी चाहिए। शाम चार बजे आग्रह करने पर चिकित्सकों ने उनको सामान्य वार्ड में शिफ्ट कर दिया, लेकिन आपको बता दें कि हैरानी की बात यह थी कि 32 बेड के सामान्य चिकित्सा वार्ड में भी शौचालय नहीं था। यहाँ तक कि वार्ड में मरीज के तीमारदार के बैठने की व्यवस्था तक नहीं थी। पूर्व मंत्री मोहन सिंह रावत और उनकी पत्नी ने चिकित्सकों और कर्मचारियों से उन्हें निजी वार्ड में शिफ्ट करने की मांग की। उनका आरोप है कि इस पर वार्ड में मौजूद चिकित्सक और स्टाफ भड़क गए और अभद्रता करने लगे।
उन्होंने ये भी बताया कि वार्ड की व्यवस्था इतनी खराब थी कि कई बार मांगने पर भी उन्होंने उनको ओढ़ने के लिए कंबल तक नहीं दिया गया। पूर्व कैबिनेट मंत्री का यह भी आरोप है कि जब उन्होंने जिम्मेदार अधिकारियों से बात करनी चाहिए तो उन्होंने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। मजबूरी में उनको रात 10 बजे अस्पताल छोड़ना पड़ा। मोहन सिंह रावत ने कहा कि एम्स की बदहाल व्यवस्थाओं का खामियाजा मरीजों को भुगतना पड़ रहा है। बेलगाम अधिकारी, चिकित्सक और कर्मचारी मरीजों की सुनने के लिए तैयार ही नहीं। एम्स में बेड उपलब्ध होने के बाद भी मरीजों को वापस लौटाया जा रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि एम्स के निर्माण के बाद प्रदेशवासियों ने सोचा था कि अब उनको बेहतर इलाज मिलेगा, लेकिन उनकी सभी आकांक्षाएँ चकनाचूर हो रही हैं। इस दौरान भाजपा के पूर्व जिलाध्यक्ष ज्योति सजवाण ने और पार्षद राजेंद्र प्रेम सिंह बिष्ट उपस्थित थे और वहीं दूसरी ओर ऋषिकेश एम्स के पीआरओ हरीश थपलिया ने मामले की सफाई देते हुए बताया है कि सुबह करीब 9 बजे पूर्व कैबिनेट मंत्री को एम्स के इमरजेंसी में लाया गया था। उनकी एमआरआई कॉन्स्टेंट जांच में करीब एक से डेढ़ घंटे का समय लगना था। ये सभी जांचें होने के बाद उनको शाम चार बजे सामान्य वार्ड में शिफ्ट किया गया। उनके परिजनों के निजी वार्ड उपलब्ध कराने की मांग की थी, लेकिन तब वार्ड खाली नहीं था। करीब नौ बजे वार्ड खाली हुआ तो उनसे शिफ्ट होने का अनुरोध किया गया, लेकिन वो लीव अगेंस्ट मेडिकल एडवाइस लेकर अस्पताल से चले गए। फिर भी उनकी शिकायत पर अस्पताल प्रशासन मामले की जांच कर रहा है। हमारे लिए सभी मरीज महत्वपूर्ण हैं। तो ऋषिकेश में राफ्टिंग और कैंपिंग के व्यवसाय पर कोरोना का साया एक बार फिर से मंडराना शुरू हो गया है। नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के आने के बाद से अब रिवर राफ्टिंग और कैंपिंग करने आ रहे सैलानियों की संख्या में भारी गिरावट आ गई है। प्रदेश की सीमाओं पर कोरोना जांच होने से पर्यटकों को परेशानी हो रही है। कई पर्यटकों ने अपनी ऑनलाइन बुकिंग रद्द भी कर दी है। कोरोना संक्रमण के चलते अब लक्ष्मण झूला, स्वर्गाश्रम, मुनिरकेती और तपोवन क्षेत्र में राफ्टिंग और कैंप संचालक मंदी की मार से धीरे धीरे उबरने शुरू हो रहे थे। जैसे ही व्यवस्थाएँ पटरी पर दौड़नी शुरू हुई थी, वैसे ही अब देश में एक नए वेरिएंट ने दस्तक दे दी है। इसके चलते शासन और प्रशासन अलर्ट हो गए हैं। प्रदेश की सीमाओं में प्रवेश करने वाले लोगों की जांच भी बढ़ा दी गई है। इसका असर अब राफ्टिंग और कैंपिंग पर और इसके कारोबार पर एक बार फिर से पड़ता दिख रहा है। गंगा नदी रिवर राफ्टिंग समिति के जो अध्यक्ष हैं दिनेश भट्ट, राफ्ट व्यवसायी राजकुमार और अनुराग पायल ने बताया है कि देश विदेश में नए वेरिएंट की दस्तक से पर्यटक में डर का माहौल है। इसका असर अब तीर्थ नगरी में संचालित राफ्टिंग और कैंपिंग पर पड़ रहा है। राफ्टिंग और कैंपिंग को आने वाले पर्यटकों ने ऑनलाइन बुकिंग रद्द कर दी है। साथ ही वीकेंड पर भी पर्यटकों की संख्या काफी कम हो गई है। स्थिति यह है कि अब यहाँ व्यवसाय 30 से 35 प्रतिशत ही हो रहा है। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के सामने आने के बाद से अब लोगों में डर बन गया है, जबकि उत्तराखंड में नया वेरिएंट हालाँकि नहीं मिला है, लेकिन बढ़ता खतरा देखकर लोग अपनी और अपनों की सुरक्षा पर ध्यान देने लगे हैं।
दावा है कि बाजार में मास्क, सैनिटाइजर, कैप और ग्लव्स की बिक्री भी बढ़ गई है। बीते एक महीने में 35 प्रतिशत से अधिक का कारोबार में तेजी आई। इसमें सबसे ज्यादा मास्क और ग्लव्स की बिक्री बढ़ रही है। बताते चलें कि कोरोना संक्रमण की पहली और दूसरी लहर में पब्लिक मास्क, सैनिटाइजर, कैप और ग्लव्स का जमकर उपयोग हो रहा था। हर जगह सैनिटाइजर का भी लोग उपयोग कर रहे थे और ऐसे में सरकारी कार्यालयों से लेकर दुकानों में सैनिटाइजर से हाथों को स्प्रे किया जा रहा था। इसके साथ ही लोग अपनी जेब में सैनिटाइजर की शीशी साथ रखकर चल रहे थे, जो खुद इसका इस्तेमाल करने के साथ ही संपर्क में आने वाले लोगों के हाथों को भी सैनिटाइज करवाकर उसका फायदा भी बता रहे थे। कोरोना वायरस के कम होते ही लोगों ने सुरक्षा के तमाम नियमों को अपनाना छोड़ दिया। ना तो कोई मास्क लगा रहा था, ना कोई सैनिटाइजर का इस्तेमाल कर रहा था। और अब जब देश में नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने दस्तक दी है तो पब्लिक ने एक बार फिर से इन चीजों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। बताते चलें कि दवा की थोक मंडी से लेकर मेडिकल स्टोर पर सैनिटाइजर, कैप, ग्लव्स, मास्क की डिमांड अब बढ़ गई है। तो वहीं प्रदेश के दो जिलों में बीते 24 घंटे में 12 नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं, जबकि 14 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक सौ उनतालीस सक्रिय मरीजों का इलाज फिलहाल चल रहा है। कुल संक्रमितों के आंकड़ों की अगर बात की जाए तो कुल संक्रमितों की संख्या करीब तीन लाख चौवालीस हजार चार सौ इकहत्तर हो गई है। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक सोमवार को करीब ग्यारह हजार नौ सौ अठासी सैंपलों की जाँच रिपोर्ट नेगेटिव आई है। बारह लोग कोरोना से संक्रमित पाए गए, जबकि देहरादून जिले में ग्यारह और चंपावत जिले में संक्रमित मिला है एक। बाकी ग्यारह जिलों में कोई संक्रमित सामने नहीं आया है। कोरोना मरीजों की मौत नहीं हुई है और चौदह मरीजों को ठीक होने के बाद घर भेज दिया गया। इन्हें मिलाकर करीब तीन लाख कुछ तैंतीस हजार मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। रिकवरी दर छियानवे दशमलव दो प्रतिशत और सैंपल जाँच के आधार पर संक्रमण दर शून्य दशमलव एक शून्य प्रतिशत दर्ज की गई। नैनीताल हाईकोर्ट ने भी हरिद्वार कुंभ मेले में कोरोना टेस्टिंग फर्जीवाड़े के आरोपी मैक्स कॉर्पोरेट सर्विसेज के सर्विस पार्टनर शरद पंत और मल्लिका पंत के जमानत प्रार्थना पत्र पर सुनवाई के बाद सरकार को 24 दिसंबर तक जवाब दाखिल करने के निर्देश दिए।
इस दौरान न्यायमूर्ति आरसी खुलबे की एकल पीठ के समक्ष मामले की सुनवाई हुई, जबकि शरद पंत और मलिका पंत ने हाईकोर्ट में जमानत प्रार्थना पत्र दायर कर रहा था और इस दौरान उन्होंने कहा था कि वो मैक्स कॉर्पोरेट सर्विसेज में एक सर्विस प्रोवाइडर है। हरिद्वार कुंभ के दौरान कोरोना परीक्षण और डाटा प्रविष्ट के दौरान मैक्स कॉर्पोरेट का कोई कर्मचारी मौजूद नहीं था। परीक्षण और डाटा प्रविष्ट के सारा काम स्थानीय स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की प्रत्यक्ष निगरानी में किया गया था। इन अधिकारियों की मौजूदगी में परीक्षण स्टॉलों ने भी जो कुछ भी किया था, उसे मैक्स कॉर्पोरेट सर्विसेज ने अपनी मंजूरी दी थी। अगर कोई गलत कार्य कर रहा था तो वो हरिद्वार कुंभ मेले के दौरान अधिकारी चुप क्यों रहे? और रुड़की में सोलानी पुल पर ईंटों से भरी एक ट्रैक्टर ट्रॉली सामने से आ रहे ट्रक ने जोरदार टक्कर मार दी है, जिसकी वजह से टक्कर और ट्रॉली अनियंत्रित होकर सोलानी पुल की रेलिंग तोड़कर नीचे जा गिरी। तो वहीं सोमवार की रात पिथौरागढ़ से निशनी गाँव की ओर जा रही एक ऑल्टो कार खाई में गिरने से एक युवक की मौत हो गई। बताते चले कि रुड़की में हुए इस हादसे में ट्रॉली की बैठे दो मजदूरों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि मंगलवार की सुबह करीब साढ़े दस बजे ईंटों से भरी एक ट्रैक्टर ट्रॉली लक्सर की ओर जा रही थी। जैसे ही ट्रैक्टर ट्रॉली लक्सर के पास सोलानी पुल पर पहुँची तो सामने से एक वाहन को ओवरटेक करते हुए ट्रक ने जोरदार टक्कर मार दी, जिसकी वजह से ट्रैक्टर ट्रॉली अनियंत्रित होकर सोलानी पुल से नीचे जा गिरी। बताया जा रहा है कि ट्रॉली में दो मजदूर बैठे थे, जिनकी मौके पर ही मौत हो गई, जबकि चालक गंभीर रूप से घायल हो गया है। नगला इमारती निवासी बताया जा रहा है ड्राइवर। और इसके साथ ही आपको बताते चलें कि ट्रैक्टर चालक जितेंद्र पुत्र जसपाल 25 साल उसकी उम्र बताई जा रही है। मजदूर ऋतिक भी घायल हो गए। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और बचाव कार्य शुरू किया गया। कोतवाली प्रभारी यशपाल बिष्ट ने बताया कि मृतक मजदूरों की अभी तक पहचान नहीं की गई है। दोनों की पहचान फ़िलहाल की जा रही है। शवों का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भी भेज दिया गया है। तो वहीं इस हादसा होने से रुड़की लक्सर मार्ग पर दो किलोमीटर तक लंबा जाम लग गया। पुलिस ने मुश्किल से जाम खुलवाकर यातायात को शुरू करवाया। तो वहीं सोमवार की रात पिथौरागढ़ से निशनी गाँव की ओर जा रही एक ऑल्टो कार भी खाई से गिर गई, जिसकी वजह से एक युवक की मौत हो गई। मृतक का नाम दीपक सिंह रावत बताया जा रहा है, जो कि चमना गाँव का रहने वाला था। दीपक चंद, पंकज सिंह सोन और अशोक नाथ दुर्घटना में घायल हो गए। घायलों को एंबुलेंस से जिला अस्पताल पहुँचाया गया। कार सवार एक युवक लापता बताया जा रहा है, जिसकी तलाश की जा रही है। घायलों का जिला अस्पताल में उपचार चल रहा है। तो वहीं उत्तरकाशी में सोमवार की रात को बथेड़ी पीडब्ल्यूडी कॉलोनी सेंज से सुमति देवी, पत्नी स्वर्गीय कमलेश्वर जोशी की धर्मपत्नी अचानक पहाड़ी से पाँव फिसलने के कारण पहाड़ी से गिर गई, जिसकी मौत हो गई। और उत्तराखंड समाचार में फ़िलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Aaryaa News.